हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में जानने वाले कि Angel One एप्लीकेशन के अंदर हम शेयर्स को किस तरह से बाय कर सकते हैं। आज इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा। इस वीडियो को देखने के बाद में आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि शेयर्स को बाय कैसे किया जाता है Angel One के अंदर। आपको सिंपली Angel One एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी शेयर आप बाय करना चाहते हो उसके लिए आपको उस शेयर को यहाँ पे सर्च करना है। यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है। हम यहाँ पे जो सर्च किया हुआ शेयर है उसी को लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हो ए डब्ल्यू यानी अडानी विलमार लिमिटेड का ये शेयर है, इसको हम खरीदना चाहते हैं। यहाँ पे हम चार्ट के ऊपर जाएंगे, चार्ट के ऊपर देखेंगे कि अभी इसका करंट प्राइस क्या चल रहा है। अभी चल रहा है three hundred seventy six point कुछ समथिंग, और हम चाहते हैं कि ये हमें मिल जाए कम से कम थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स के अंदर, ठीक है। थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स के अंदर हमें ये मिल जाए तो अच्छा है। तो इसके लिए हम यहाँ पे बाई के ऊपर क्लिक करते हैं। बाई के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हो जो आपका अवेलेबल कैश है, आपके पास में कितना रुपया पड़ा है वो देख सकते हो। यहाँ से हमारे पास में यहाँ पे चौदह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये पड़े हैं और एक शेयर की वैल्यू ये है, यहाँ पे थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स पॉइंट कुछ चल रहा है। मैं यहाँ पे कितना शेयर लेना चाहता हूँ वो यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर डाल देता हूँ। यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर यहाँ पे मैक्सिमम आप थर्टी एट यहाँ पे बाय कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे कम से कम थर्टी शेयर बाय करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे थर्टी मैंने टाइप कर दिया है। उसके बाद में एक तो यहाँ पे लिमिट प्राइस का, एक मार्केट प्राइस का है, तो यहाँ पे मैं लिमिट प्राइस के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स या फिर थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव, ठीक है। मैं यहाँ पे थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव टाइप कर देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हो बाई ऑन मार्जिन पे फिफ्टी परसेंट। ये अगर आप मार्जिन लेना चाहते हो Angel One एप्लीकेशन से तो वो भी आप ले सकते हो। तो यहाँ पे आपको मार्जिन अभी के टाइम में अगर आपके पास में कैश अवेलेबल है तो आपको मार्जिन नहीं लेना है। अब जो ये तीस शेयर आप बाय करोगे उसका जो अमाउंट है वो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। मार्जिन रिक्वायर्ड कितना है आपका देख सकते हो, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको तीस शेयर बाय करने के लगेंगे। तो यहाँ पे आप इसके चार्जेस के ऊपर क्लिक करके चार्जेस भी देख सकते हो। मैं यहाँ पे चार्जेस के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे पता चल रहा है कि तेरह पॉइंट थ्री तेरह पॉइंट तीन आठ रुपये हमें यहाँ पे पे करना पड़ता है चार्जेस। यहाँ पे टैक्सेस के अंदर ग्यारह रुपये कुछ समथिंग टैक्स हमें दे पड़ देना पड़ रहा है। एक्सटर्नल चार्जेस है दो रुपये कुछ समथिंग। तो इस तरह से यहाँ पे हर एक चार्जेस का आपके पास में यहाँ पे रिकॉर्ड रहता है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, लिमिट प्राइस के अंदर थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो मार्जिन रिक्वायर्ड के अंदर कितना है, ग्यारह हज़ार दो सौ अस्सी रुपये, लेकिन चार्जेस अभी भी वही है, कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं नज़र आ रहा। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे बाई के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे इसको बाय कर लेता हूँ।
अब यहाँ पे मैं कंफर्म के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये बाय हो जाएगा। कंफर्म के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे ओपन ऑर्डर्स के अंदर देख सकते हो हमारा ये शेयर का जो बाय करने का ऑर्डर है वो लग चुका है। अभी यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि ये पेंडिंग है। पेंडिंग इसलिए क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो प्राइस जो चल रहा है three hundred seventy seven point four zero चल रहा है और हमें चाहिए ये शेयर कितने के अंदर, 376 के अंदर। तो अभी कुछ डिफरेंस है, अगर 376 पे ये आ जाता है शेयर का प्राइस तो वहाँ पे अब ऑटोमेटिकली बाय होके यहाँ पे पोजीशंस के अंदर हमें शो करने लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप Angel One एप्लीकेशन के अंदर शेयर्स को बाय कर सकते हो। तो आपने देखा कि हमने Angel One एप्लीकेशन का यूज करके किस तरह से शेयर्स को बाय किया। आप भी इसी तरह से Angel One एप्लीकेशन के अंदर शेयर्स को बाय कर सकते हो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको और किसके ऊपर वीडियो चाहिए। बाकी यार कमेंट जरूर से कीजिए और लाइक जरूर से कीजिए इस वीडियो को, और ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।